नमस्कार, आज फिर उपस्थित हुआ हूं saptahik rashifal लेके। दिनांक 7 अगस्त 2023 से 13 अगस्त 2023 तक, मतलब ये आने वाला हफ्ता कैसा रहने वाला है विभिन्न राशियों के लिए, इसके ऊपर चर्चा करेंगे, देखेंगे क्या स्थितियां बनती हैं। सबसे पहले हर बार की तरह इस बार भी इस हफ्ते में पड़ने वाले 30 त्योहारों की बात करते हैं। 8 तारीख को अगर कहें, 8 अगस्त को काला अष्टमी का व्रत है, जो लोग रह, रहते हैं उनके लिए मैं बता दूं। रोहिणी एकादशी है 10 तारीख को। 12 तारीख को अगर कहें परमा एकादशी है। 13 तारीख को प्रदोष व्रत है। चलिए कार्यक्रम को शुरू करते हैं। सबसे पहले एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, मेरा राशिफल आपकी चंद्र राशि पे आधारित है। जहां पर भी चंद्रमा आपकी जन्म कुंडली में बैठा है वो आपकी चंद्र राशि हुई। अगर आपको अपनी राशि का नहीं पता तो नाम राशि के आधार पे भी इस कार्यक्रम को देख सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। देखिए, मेष राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, हफ्ते की शुरुआत चंद्रमा कहीं ना कहीं आपके राशि के ऊपर ही रहेंगे। ऐसे में कहा जाएगा कि मन तरह तरह की भ्रामक स्थितियां मन में पैदा होंगी, चीज़ों को लेके कंफ्यूजन होगा। वैवाहिक जीवन में क्या करें, कैसे इधर करें, उधर जाएं, इधर जाएं, क्या स्थितियां लोगों की कहीं ना कहीं शिकायत घर परिवार में आपके साथ रहेगी। वहीं धन की बात करें, पैसे की बात करें, सामान्य है। जो आपके काम चल रहे हैं सामान्यता चलते रहेंगे, व्यय खर्च होगा लेकिन दिशा सही होगी। कर्ज, कर्ज से संबंधित चीज़ों के लिए भी सावधान रहने की ज़रूरत है, लेकिन बहुत ज़्यादा डरने की आवश्यकता नहीं है। कोई भी कर्ज लेना या कर्ज देना दोनों में सावधानी रखिए, जल्दबाजी हड़बड़ाहट में काम मत करिए। यात्राओं से संबंधित चीज़ों में देख दाख के यात्रा करिए। विदेश यात्रा से संबंधित चीज़ें अच्छी हैं। विद्यार्थियों की बात करें, मौके इस हफ्ते आपको ज़्यादा मिलेंगे शिक्षा से संबंधित चीज़ों में। अगर आप प्रेमी जुगल हैं, प्रेमी जुगलों की अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं झगड़े, झंझट, वाद विवाद, क्रोध इत्यादि चीज़ें इस हफ्ते में ज़्यादा होगा। नौकरी पेशा लोगों की बात करें सामान्य है, धन के दृष्टिकोण से अच्छा है। मेष राशि वालों के लिए अगर कहा जाए तो 7 तारीख और 12 तारीख बेहद अच्छी है। सावधानी जो है 10 तारीख और 11 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 5। वृषभ राशि, राशि से द्वादश में चंद्रमा का गोचर, राहु के साथ ग्रहण नामक एक दुर्योग। ऐसे में कहा जाएगा कोर्ट कचहरी, वाद विवाद, थाना पुलिस इत्यादि चीज़ों से बचा के चलिए। किसी प्रकार के लड़ाई झगड़े इत्यादि चीज़ों में सावधानी रखें, देख दाख के चलें। खान पान का ध्यान रखें, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अगर कोई ट्रैवलिंग करना चाह रहे हैं, यात्रा करना चाह रहे हैं और खासकर अपने कार्यक्षेत्र से संबंधित यात्रा, तो उसके लिए बहुत अच्छा समय नहीं कहलाएगा। जो लोग विदेश से संबंधित चीज़ों में कोई पैसा या सोर्स सिफारिश लगाना चाह रहे हैं उनके लिए भी अच्छा नहीं है। और खासकर हफ्ते की शुरुआत के 2-3 दिन जो है परहेज करिए, 2-3 दिनों के बाद आप कर सकते हैं।
वहीं व्यवसायियों की बात करें तो सामान्य है, धन की स्थितियाँ सामान्य हैं, कार्य आपके चलते रहेंगे, धन का आवागमन बना रहेगा। राजनीति में है तो उसके लिए समय अनुकूल है, राजनीति से संबंधित। घर परिवार में भाइयों को लेकर वाद विवाद हो सकता है, तनाव हो सकता है। एक बात, वैवाहिक जीवन में अगर कहा जाए तो घर परिवार के कारण तनाव हो सकता है। जो भी माता पिता हैं, कुछ ऐसी स्थितियाँ बन सकती हैं, कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं जिसके कारण आपका मूड खराब हो। वहीं नौकरी पेशा लोगों की बात करें, सामान्य विद्यार्थियों के लिए समय अनुकूल कहलाएगा शिक्षा से संबंधित चीज़ों के लिए। वृषभ राशि वालों के लिए 10 तारीख और 11 तारीख बेहद अच्छी है। सावधानी जो है 7 तारीख और 8 तारीख को विशेषकर रखनी है। लकी नंबर की बात करें, नंबर 9। मिथुन राशि, राशि से लाभ भाव में चंद्रमा का गोचर, लोगों को पहचानिए क्योंकि इस समय पे आपको धोखा लग सकता है और खासकर वो धोखा जो है किसी करीबी मित्र के कारण या किसी मित्र के कारण इस समय पे धोखा लग सकता है। धन के दृष्टिकोण से अगर कहा जाए सामान्य है, व्यवस्थाएँ आपकी चलती रहेंगी। उधार लेन देन से संबंधित चीजों में सावधानी रखिए, धन आएगा, धन के लिए कोई दिक्कत नहीं है, काम से संबंधित चीजों के लिए ठीक है। जिन लोगों के पास नौकरी नहीं है, नौकरी का विकल्प इस समय पे मिलता हुआ दिख रहा है। हाथ या पैर में चोट लग सकती है, थोड़ा सावधान होकर चलें। घर परिवार में भाई बहनों को लेकर तनाव हो सकता है। एक बात, वहीं पे कर्ज अगर ले रखा है तो कर्ज उतारने के लिए समय कुछ बेहतर है। वहीं पे यह भी कहा जाएगा कर्ज के कारण तनाव भी हो सकता है। शेयर मार्केट, निवेश इत्यादि चीज़ों में सावधानी रखें। राजनीति में है, राजनीति में जाना चाह रहे हैं तो उसके लिए समय बेहतर कहलाएगा। मिथुन राशि वालों के लिए 7 तारीख और 13 तारीख बेहद अच्छी है। सावधानी जो है 10 तारीख और 11 तारीख को विशेषकर रखनी है। लकी नंबर की बात करें, नंबर 4। <clears throat> बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। राशि से कर्म भाव में चंद्रमा का गोचर इस हफ्ते की शुरुआत में होगा ग्रहण नामक दुर्योग से। चंद्रमा के साथ राहु रहेंगे और देवगुरु बृहस्पति रहेंगे। ऐसे में कहा जाएगा ग्रहण के कारण घर परिवार में तनाव, ग्रहण के कारण घर परिवार के कारण कार्य क्षेत्र में तनाव। एक बात, मकी मकान जमीन से संबंधित चीजों में सावधानी रखें, यात्राओं से संबंधित चीजों में सावधानी और यात्राओं को लेकर मन खट्टा होगा। दूसरी बात, तीसरी चीज अगर कहें तो ससुराल पक्ष से मतभेद इस समय पे बढ़ सकते हैं। कहीं ना कहीं भाग्य साथ देगा। धन के दृष्टिकोण से हफ्ता अच्छा है, निवेश इत्यादि चीजें अच्छी दिख रही हैं। शेयर मार्केट अन्य चीजों में सावधानी रखें, बाकी कोई डरने वाली बात नहीं दिख रही है, सावधान होके चलें। वहीं सरकारी नौकरी, प्राइवेट नौकरी दोनों के लिए और खासकर अगर कहा जाए गवर्नमेंट नौकरी के लिए बेहद अच्छा है। उसमें भी मैं कहूँगा जिन लोगों का नौकरी में कोई वाद विवाद चल रहा है उनके लिए विशेषकर समय कहलाएगा। सरकारी तंत्र से लाभ लेना चाहते हैं उसके लिए समय अच्छा है। मान सम्मान प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी को ये समय दिखाता है। हाँ, कुछ कामों में फ्लक्चुएशन इस हफ्ते में आएंगे, लेकिन वो आएंगे और जाएंगे, ये वाली स्थितियां बनेंगी।
कर्क राशि वालों के लिए सात तारीख और दस तारीख बेहद अच्छी है। सावधानी जो है बारह तारीख और तेरह तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर दो। सिंह राशि, राशि से भाग्य भाव में चंद्रमा का गोचर, ऐसे में कहा जाएगा हफ्ता पूरा ही अच्छा है। पिता से थोड़ा संबंध खराब हो सकते हैं, पिता के स्वास्थ्य पे असर पड़ सकता है, यात्राएं सोच समझ के करें। अगर आप व्यवसायी हैं तो धन के लिए बेहद अच्छा है। रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन इस हफ्ते में मिलता हुआ दिख रहा है। कर्ज लेन देन से संबंधित चीजों के लिए सामान्य है। यात्राओं से संबंधित चीजों में थोड़ा सा सावधान रह के चले, बाकी फायदा है। वो भी सावधानी हफ्ते की शुरुआत में अगर कहा जाए, ठीक है। और कहीं ना कहीं ये समय अगर कहा जाए, ये हफ्ता अगर कहा जाए, कड़ी मेहनत को दिखाता और आप मेहनत करेंगे भी। क्रोध पे थोड़ा नियंत्रण करके चलिएगा, क्रोध के कारण आपकी चीज़ें खराब हो सकती हैं। सरकारी नौकरी, प्राइवेट नौकरी दोनों के लिए समय अच्छा है। गवर्नमेंट जॉब वालों के लिए अगर कहा जाए, अगर आप नौकरी के साथ व्यवसाय भी करते हैं तो थोड़ा व्यवसाय को लेके मन खट्टा होगा। प्रेमी जुगलों के लिए समय सामान्य, विद्यार्थियों के लिए समय उत्तम कहलाएगा। मतलब कहीं ना कहीं भाग्य आपका पूर्ण रूप से साथ देगा। सिंह राशि वालों के लिए 10 तारीख और 12 तारीख बेहद अच्छी है। सावधानी जो है 7 तारीख 8 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 6। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। राशि से अष्टम भाव में चंद्रमा ग्रहण नामक एक दुर्योग लेके हफ्ते की शुरुआत में रहेंगे। ऐसे में कहा जाएगा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, खान पान का ध्यान रखिए। मित्रता हित्रता मित्रता में कहीं ना कहीं तनाव होगा और कोई दुखद न्यूज आ सकती है। सावधानी रखिए, मित्रता में बदनामी भी हो सकती है। मित्रता में बदनामी मतलब जो है संगत का ध्यान रखिए, संगत के कारण चीज़ें खराब हो सकती हैं, थोड़ा सा इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा। धन को लेके थोड़ा आपाधापी रहेगी। धन से संबंधित, पैसे से संबंधित, रोजगार से संबंधित चीज़ों में ये समय अगर कहा जाए तो उतार चढ़ाव का कहलाएगा। नौकरी में जहां पर भी आप काम करते हैं वहां पर अगर कहें तो जिन लोगों के साथ काम करते हैं वहां पर मनमुटाव की स्थितियां दिखती हैं। स्वास्थ्य का फिर से मैं कहूँगा ध्यान रखने की ज़रूरत है। विद्यार्थियों की अगर बात करें तो शिक्षा से संबंधित चीज़ों में कोई बदलाव इस हफ्ते में अच्छा नहीं है। प्रेमी जुगलों की अगर बात करें तो तनाव इतना ज़्यादा हो सकता है कि अलगाव की स्थितियां बन सकती हैं। प्रेमी जुगल खासकर प्रेम को विवाह में बदलना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, उसके लिए समय बिल्कुल भी ठीक नहीं है। कन्या राशि वालों के लिए <clears throat> 12 तारीख 13 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है सात तारीख और आठ तारीख को विशेषकर रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर सात। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। राशि से सप्तम भाव में चंद्रमा का गोचर तीन ग्रहों के साथ, चंद्रमा, राहु, ग्रहण योग, गुरु और <clears throat> गुरु और राहु अगर कहा जाए तो कहीं ना कहीं चंडाल नामक एक दुर्योग बनाते हैं। <clears throat> ऐसे में कहा जाएगा कि व्यक्ति के लिए काम से संबंधित चीजों में उतार चढ़ाव को यह हफ्ता दिखाता है। धन फंसना, धन रुकना, कहीं आप कोई शॉर्टेज हो जाना, सामान खरीदना चाह रहे हैं, कोई अपनी दुकान या शोरूम के लिए कोई माल या सामान खरीदना चाह रहे हैं, उसमें कहीं ना कहीं शॉर्टेज होना, पूरी प्लान वे में काम करिएगा। वहीं यात्राओं से संबंधित चीज़ों में चिंताएँ इस हफ्ते में बढ़ेंगी। वाहन, गाड़ी इत्यादि चीज़ें खरीदना और बेचने के लिए समय बहुत अच्छा नहीं कहलाएगा। विदेश यात्रा या घर से दूर जाके काम करना चाह रहे हैं तो पूर्ण रूप से सावधानी बरतें। शेयर मार्केट में निवेश करने के लिए बहुत अच्छा समय नहीं कहलाएगा। अगर आप विद्यार्थी हैं, शिक्षा से संबंधित चीज़ों में शिक्षा को लेके मन थोड़ा सा टूटेगा, अपनी दिनचर्या व्यवस्थित रखिएगा। वहीं नौकरी पेशा लोगों की बात करें और खासकर उन लोगों के लिए मैं कहना चाहूँगा जो नौकरी के साथ व्यवसाय भी करते हैं तो उतार चढ़ाव को दिखाता है, लेकिन काम धंधा अगर कहा जाए तो आपका सामान्यता चलता रहेगा। तुला राशि वालों के लिए सात तारीख और आठ तारीख बेहद अच्छी है। सावधानी जो है दस तारीख और ग्यारह तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर तीन। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। राशि से छठे भाव में चंद्रमा, गुरु, राहु तीन ग्रहों का योग, ऐसे में कहा जाएगा धन के दृष्टिकोण से बहुत अच्छा हफ्ता है। काम धाम से संबंधित चीजों में बढ़ोतरी को दिखाता है। नए कार्यों में जा सकते हैं। जमीन से संबंधित, मकान से संबंधित चीजों में, चीजों के लिए ये समय अनुकूल है। बस सावधान होके चलें, सावधानी बरतें, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। पीछे से कोई बीमारी चल रही है तो उसमें कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट भी दिखाई देता है, स्वास्थ्य में लाभ भी दिखता है। और वहीं पे ये भी कहा जाएगा इस समय पे किसी बीमारी से पीड़ित हो सकते हैं। और खासकर अगर कहा जाए आंखों से संबंधित, ठीक है, या फिर कमर पेन, बैक पेन जिसे कहते हैं, बैक पेन से संबंधित इन्फेक्शन को भी ये इंगित करता है। वृश्चिक राशि वालों के लिए सात तारीख और दस तारीख बेहद अच्छी है। सावधानी जो है बारह तारीख और तेरह तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर पाँच। <clears throat> बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। राशि से पंचम भाव में चंद्रमा इस हफ्ते की शुरुआत में रहेंगे। थोड़ा सा प्रेमी जुगलों के लिए मनमुटाव का समय रहेगा, विद्यार्थियों के लिए कंफ्यूजन का समय रहेगा। व्यवसायियों की अगर बात करें तो बेहद अच्छा समय है। धन के दृष्टिकोण से पूरा हफ्ता ही अच्छा कहलाएगा। यात्राओं से संबंधित चीज़ों में सफलता को दिखाता है। अगर आप विदेश जाना चाह रहे हैं या विदेश से अपने देश जाना चाह रहे हैं, दोनों चीज़ों के लिए समय अच्छा है। और जो लोग विदेश में हैं वहाँ पर स्थायित्व चाह रहे हैं तो उनके लिए भी समय अच्छा है। इस समय पे आप प्रयास कर सकते हैं। इस समय पे कहीं ना कहीं चीज़ों को आगे बढ़ा सकते हैं, पेपर डॉक्यूमेंट से संबंधित चीज़ों को आगे बढ़ा सकते हैं। शत्रुओं पे कहीं ना कहीं विजय मिलती हुई दिख रही है। एक बात ऐसे में ये भी कहा जाएगा कि पैतृक संपत्ति से संबंधित या प्रॉपर्टी से संबंधित कोई लाभ लेना चाह रहे हैं उसके लिए समय अनुकूल है।
जो लोग कंसल्टेंसी, जो लोग social media, news, news anchor, ठीक है, उसके अलावा व्यवसाय करते हैं, उनके लिए बेहद अच्छा समय है। शेयर मार्केट इत्यादि चीज़ों में सावधानी रखिएगा, खराब नहीं है, थोड़ा सा अवेयर होके चलिएगा। धनु राशि वालों के लिए अगर कहा जाए 10 तारीख और 12 तारीख बेहद अच्छी है। सावधानी जो है 7 तारीख 8 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 9। मकर राशि, राशि से चतुर्थ भाव में चंद्रमा का गोचर, घर परिवार को लेकर तनाव होगा। धन से संबंधित चीजों में उतार चढ़ाव इस हफ्ते में बनेंगे। कोई करीबी आपसे दूर हो सकता है या करीबी के कारण पीड़ा मिल सकती है। भाई बहनों से संबंध खराब हो सकते हैं। माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। कोई नया काम शुरू करने से इस हफ्ते में परहेज करें। वहीं यह भी कहा जाएगा कि व्यवसाय चलती रहेंगी, उसमें कोई दो राय नहीं है। धन उधार लेन देन इत्यादि चीजों में हफ्ते के मध्य के बाद का समय ठीक है। हफ्ते के मध्य के बाद का समय ठीक है। विद्यार्थियों की बात करें तो समय अनुकूल है। प्रेमी जुगलों की बात करें, प्रेम इत्यादि चीज़ों में घर परिवार में बातचीत करना चाह रहे हैं तो शुरुआती दिनों में मत करिएगा, मतलब शुरुआत के इस हफ्ते में 2-3 दिन मत करिएगा, बाद में ही करिएगा और समय देख लीजिएगा, अच्छा सा समय देख के ही करिएगा। माहौल मतलब घर का माहौल। वही सरकारी नौकरी प्राइवेट नौकरी वालों के लिए कहें तो कार्यक्षेत्र में उथल-पुथल इस हफ्ते में होगी, लेकिन जैसे जैसे चीज़ें बढ़ेंगी वैसे वैसे चीज़ें आपकी ठीक होंगी। धन का व्यय ज़्यादा होगा, दिशा गलत होगी, वाणी पे कंट्रोल करके चलिएगा। वाणी के चीज़ें मन मुटाव या वाणी के कारण आपकी चीज़ें खराब हो सकती हैं। ससुराल पक्ष से मतभेद और पड़ोसियों को लेके तनाव, पड़ोसी जहाँ पर भी आप रहते हैं, जो भी आपके नेवर हैं, उनको लेके तनाव को भी ये हफ्ता दिखाता है। मकर राशि वालों के लिए 12 तारीख और 13 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 7 तारीख 8 तारीख विशेषकर रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 1। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। देखिए कुंभ राशि वालों के लिए अगर कहा जाए हफ्ता पूरा ही उतार चढ़ाव का, बनते हुए काम बिगड़ते हुए दिख रहे हैं, चीज़ें रुकती हुई दिख रही हैं। समय अगर कहा जाए तो बहुत अनुकूल नहीं है, अनुकूल नहीं है, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, उसके अनुसार जो है परिणाम मिलेंगे। धन के दृष्टिकोण से धन फंसता हुआ दिख रहा है, चोरी हो सकती है, थोड़ा सा सावधानी रखिएगा। एक बात, वहीं वाहन गाड़ी बेचना खरीदने से संबंधित चीज़ों के लिए समय अनुकूल नहीं है। गले से संबंधित, कमर दर्द से संबंधित या फिर कह लीजिए दाहिने हाथ या दाहिने पैर से संबंधित कोई समस्या इस समय पे उत्पन्न हो सकती है, सावधानी बरतें। विद्यार्थियों के लिए समय अनुकूल है शिक्षा से संबंधित चीज़ों में। प्रेमी जुगलों की बात करें तो ये समय भटकाव की स्थितियां या बदनामी इस समय पे हो सकती है। कुंभ राशि वालों के लिए 7 तारीख और 8 तारीख अच्छी है, सावधानी विशेषकर 10 तारीख और 11 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 3।
मीन राशि, राशि से द्वितीय भाव में चंद्रमा का गोचर ग्रहण नामक एक दुर्योग के साथ हफ्ते की शुरुआत में, ऐसे में कहा जाएगा धन का व्यय इस हफ्ते में ज्यादा होगा। कोई लेनदार आपको परेशान कर सकता है। कर्ज लेना कर्ज देना अगर कहा जाए दोनों ही दोनों ही कहीं ना कहीं दिक्कत भरा दिखाई दे रहा है। जो आपके काम है वो सामान्यतः चलते रहेंगे। व्यय और खर्च गलत दिशा में होने के कारण आने वाले समय में आपको दिक्कत होगी, थोड़ा सावधानी रखिएगा। विद्यार्थियों की बात करें तो उतार चढ़ाव को दिखाता है, स्थान का परिवर्तन करना उचित नहीं कहलाएगा। वाहन गाड़ी इत्यादि चीजें चलाने में सावधानी रखें। माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। घर परिवार को लेकर तनाव का समय भी इंगित होता है या दिखता है। वहीं पे भाई बहनों को लेके एक सपोर्ट बढ़ेगा, भर भाई बहनों को लेके तनाव कम होगा पीछे के मुकाबले। मीन राशि वालों के लिए 10 तारीख और 11 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 7 तारीख और 8 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 7। इस तरीके से मेष से लेके मीन तक सभी राशियों के बारे में मैंने बताया। अगले हफ्ते फिर आप सभी से मुलाकात होगी। ईश्वर आप सभी को स्वस्थ रखे, सुरक्षित रखे। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।